नमस्कार, सभी छात्र कैसे हैं? मजे में? आपने लॉकडाउन में रामायण धारावाहिक तो देखी होगी और उसमें सभी को बहुत मजा भी आया। तो आज रामायण धारावाहिक के आधारित हम एक ऐसा ही एक प्रकरण हिंदी कक्षा पाँच में देखने वाले हैं, जिसका नाम है भरत मिलाप। रामायण में दर्शा दर्शाया गया है कि एक आदर्श भाई, आदर्श पति, आदर्श पत्नी कैसे होते हैं। तो आज हम एक आदर्श भाई जो एक भरत, उसका उदाहरण यहाँ हम देखने वाले हैं। तो एक संवाद के स्वरूप में पहले तो ये हम देखेंगे।
वन का एक भाग कुटिया के बाहर राम और सीता बैठे हुए हैं। पास ही धनुष बाण लिए लक्ष्मण खड़े हैं।
भाई लक्ष्मण, जरा देखो तो आवाज कहाँ से आ रही है?
प्रभु, सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे हैं।
कौन लोग हैं? जरा ध्यान से देखो।
अरे यह तो भरत है, साथ ही बहुत से लोग हैं। हमें सावधान हो जाना चाहिए, शायद वे लोग लड़ने आ रहे हैं।
<laughs> भाई लक्ष्मण, तुम तो बिना बात शक करने लगते हो। इतने वर्ष साथ रहकर भी भरत को नहीं पहचाना।
पहचाना क्यों नहीं? उसी माँ का तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया।
इसमें बेचारे भरत का क्या दोष?
लीजिए, सब लोग इधर ही आ रहे हैं। भरत दौड़ते हुए कुटिया के निकट आते हैं। उनकी आँखों से आँसू बह रहे हैं। वे राम के चरणों में पड़ते हैं। राम भरत को उठाकर गले लगा लेते हैं। मुझे क्षमा कीजिए प्रभु, आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं। आप मुझसे बड़े हैं, आप ही को राजा बनना चाहिए। मैं आपको लेने आया हूँ, आप सब अयोध्या चलिए। इन नगरवासियों की भी यही इच्छा है, निराश न कीजिए प्रभु।
भाई भरत, मैं तुम्हारा प्रेम देखकर प्रसन्न हूँ, किंतु मैं माता पिता की आज्ञा का पालन करने वन में आया हूँ। वनवास पूरा करके ही लौटूँगा।
नहीं प्रभु, आपको हमारे साथ चलना ही होगा। आपके बिना प्रजा दुखी है। प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है।
नगरजनों, इस समय माता पिता की आज्ञा का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है। भरत मेरा भाई है। जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं, तब तक भाई भरत आप सबके सुख दुख का ध्यान रखेगा। आप उसे राजा माने, यह मेरा आदेश है।
अच्छा प्रभु, जैसी आपकी आज्ञा, पर मेरी एक विनती है, उसे स्वीकार करें।
बोलो, क्या चाहते हो?
मुझे आप अपने पांव की खड़ाऊ दे दे।
खड़ाऊ? खड़ाऊ का क्या करोगे?
इन्हें सिंहासन पर रखकर आपके लौटने तक सेवक की तरह राजकाज करूंगा। भरत का प्रेम देखकर राम, सीता और लक्ष्मण गदगद हो जाते हैं। रामचंद्र आगे बढ़कर भरत को गले लगाते हैं। खड़ाऊ लेकर भरत तथा नगरजन राम और भरत की जय बोलते हुए विदा होते हैं।
आप सभी ने ये संवाद देखा, आपको मजा आया ना? तो आप सभी को एक कार्य भी करना है। क्या कार्य वो मैं बताती हूँ। आप, आपको रामायण का जो भी पात्र पसंद हो उसका अभिनय कर कर एक वीडियो बनाकर हमें भेजना है और साथ साथ आपको पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं और स्वाध्याय पोथी के प्रश्नों के उत्तर भी लिखकर भेजने हैं। धन्यवाद।